नमस्कार दोस्तों, कर्नाटक विधानसभा चुनाव के नतीजों की ही चर्चा हर जगह हो जा रही है। एक उपचुनाव हुआ है जालंधर लोकसभा सीट का, जिसे आम आदमी पार्टी ने जीता है। इस उपचुनाव के बारे में ज़्यादा चर्चाएं नहीं हुई हैं, लेकिन ये उपचुनाव, इसका नतीजा आने वाले समय में पंजाब की राजनीति की दशा और दिशा तय करने वाला है। एक बड़ा बड़ा बहुत बड़ा बदलाव पंजाब की राजनीति में इस नतीजे के बाद होने की संभावनाएं प्रबल हो गई हैं। मैं ये दावा नहीं करता कि ये कितना सही होगा, कितना गलत होगा, लेकिन एक बहुत बड़ा बदलाव तो होने जा रहा है निश्चित तौर पर। देखिए, इस चुनाव की अगर मैं बात करूं तो इसमें आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को तीन लाख दो हजार दो सौ उन्यासी वोट मिले। कांग्रेस का प्रत्याशी दूसरे स्थान पर रहा, क्योंकि कांग्रेस के प्रत्याशी का ही यहां पर निधन हुआ था, उनकी पत्नी को यहां पर टिकट दिया गया था, उनको दो लाख तिरालीस हजार पांच सौ अठासी वोट मिले। शिरोमणि अकाली दल के कैंडिडेट को एक लाख अट्ठावन हजार चार सौ पैंतालीस यानी कि one lakh fifty eight thousand and four hundred forty five votes मिले। इनमें बसपा के भी टिकट शामिल कर लीजिए, क्योंकि बसपा के साथ अलायंस था शिरोमणि अकाली दल का। और चौथे स्थान पर भारतीय जनता पार्टी रही, जिसे एक लाख चौंतीस हजार आठ सौ वोट मिले। अब आप सोच रहे होंगे कि इससे समीकरण क्या बना। इससे जो समीकरण मैं आंकड़ों के हिसाब से आपको बताऊंगा और भविष्य की जो संभावनाएं बन रही हैं वो आपको बताऊंगा, तो आप समझ जाएंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। यहां पर दो पार्टियां सबसे फायदे में रही। आम आदमी पार्टी जो जीती और जिसने लोकसभा के अंदर फिर से एंट्री की है, जो उसकी एक साल पहले खत्म हो गई थी। संगरूर का लोकसभा का उपचुनाव हार गई थी आम आदमी पार्टी, जो भगवंत मान की सीट खाली हुई थी, लेकिन इस सीट को जीतकर उसने फिर से लोकसभा में उपस्थिति दर्ज करा ली है। राज्यसभा में उसके 10 सांसद पहले से ही हैं। और दूसरा जो फायदा इससे सबसे ज्यादा हुआ वो हुआ भारतीय जनता पार्टी को। अब आप कहेंगे कि एक लाख चौंतीस हजार वोट लेकर चौथे स्थान पर रही भारतीय जनता पार्टी को फायदा क्यों हुआ? भारतीय जनता पार्टी को फायदा इसलिए हुआ कि उसने अकेले दम पर यह लोकसभा का चुनाव लड़ा। 2019 के लोकसभा चुनाव में अकाली दल और बीजेपी साथ थे, लेकिन कृषि कानूनों के मुद्दे पर दोनों में झगड़ा हुआ, दोनों अलग हो गए और पहली बार लोकसभा का कोई चुनाव बीजेपी ने यहां पर अकेले अपने दम पर लड़ा और एक लाख चौंतीस हजार आठ सौ वोट हासिल किए। दूसरा, शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी दोनों अगर मिल जाते तो ये कॉम्बिनेशन दूसरे नंबर पर पहुंच जाता, दो लाख तिरानवे हजार दो सौ पैंतालीस वोट इनके हो जाते। हारते ये फिर भी कॉम्बिनेशन के हिसाब से, जोड़ के हिसाब से, लेकिन फिर भी बहुत कम गैप रहता आम आदमी पार्टी और इनके प्रत्याशी के बीच में। आंकड़े के हिसाब से सात हजार वोट का मामूली सा अंतर रहता जो खत्म भी हो सकता था। खैर ये तो अलग बात हो गई है। बीजेपी ने जो इस सीट पर लाभ कमाया है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। नौ विधानसभा क्षेत्र इसके अंतर्गत आते हैं। मैं आपको थोड़ा सा आंकड़े दिखाना चाहूंगा। नौ विधानसभा क्षेत्र इसके अंतर्गत आते हैं। Adampur, Kartarpur, Nakodar, Jalandhar cantt, Jalandhar north, Jalandhar central, Jalandhar पश्चिमी, फिल्लौर और शाहकोट। और इनमें से चार ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें शिरोमणि अकाली दल से ज्यादा वोट लिए हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी। आप आंकड़े जरा ये गौर से देखते रहिए, मैं आपकी स्क्रीन पर अभी रोक कर रखूंगा। जालंधर जो सिटी है उसकी जितनी भी सीटें हैं सब पर बीजेपी ने अकाली दल से ज्यादा वोट लिए हैं। जालंधर कैंट में देखिए, जालंधर उत्तरी में देखिए, जालंधर सेंट्रल में, जालंधर पश्चिमी में, सभी में आगे रही। और जालंधर नॉर्थ में तो इसको इतने वोट मिले कि आम आदमी पार्टी जो जीती है यहां से उस लोकसभा सीट, उससे भी ज्यादा इनको वोट मिल गए। यानी कि जालंधर नॉर्थ में देखिए इनके इकतीस हजार पांच सौ उनचास वोट मिले हैं। तो इस, इस समीकरण से क्या चीजें निकलकर सामने आती हैं? इस समीकरण से ये चीजें निकलकर दोस्तों सामने आती हैं कि अगर शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी की जोड़ी नहीं टूटी होती तो पंजाब की राजनीति का जो इस समय तस्वीर नजर आ रही है वो कतई नहीं होती। जिस तरीके से आम आदमी पार्टी लैंडस्लाइड विक्ट्री विधानसभा में हासिल कर रही है, उपचुनाव भी ये जीत ले रही है, इतने सब एडवर्स चीजें होने के बावजूद, अमृतपाल प्रकरण हो गया और पुलिस हेडक्वार्टर पर आतंकियों का हमला हो गया, बहुत सारे घोटाले हो गए, स्वास्थ्य मंत्री को जेल भेजना हो गया, एक साल के अंदर इतना सब कुछ हुआ है पंजाब की सरकार में, लेकिन उसके बावजूद भी आम आदमी पार्टी जीत रही है, क्योंकि जो उसकी मुख्य ओपोनेंट शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी मिलकर उसे रोक सकती थी वो अब नहीं हो पा रहा है। तो आप सोच रहे होंगे कि इसके बाद चर्चाएं शुरू होंगी कि क्या दोनों को साथ आना चाहिए। चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं ऑलरेडी। दबे मुंह से लोग ये कहने लगे हैं कि साहब शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी नेचुरल अलाइज हैं और इनको साथ आ जाना चाहिए। हालांकि जो बीजेपी के यहाँ के अध्यक्ष हैं अश्विनी शर्मा, उन्होंने कहा है कि साहब ये सब हवा हवाई बातें हैं, किसी भी स्तर पर यह बात नहीं हुई है कि शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी को फिर से साथ आ जाना चाहिए। लेकिन जो पार्टी के एक और बड़े नेता हैं, राष्ट्रीय महामंत्री भी हैं तरुण चुघ, यहाँ से राज्यसभा सांसद भी हैं, उनकी काफी खबरें भी आती रहती हैं सोशल मीडिया पर। उनका कहना है कि हम पिछले विधानसभा चुनाव से ही बड़े भाई की भूमिका में हैं, कांग्रेस की बुरी हार हुई है इस सीट पर और उसने अपनी सबसे सुरक्षित सीट गंवाई है जो उसने 25-30 साल से कभी नहीं गंवाई थी। और बीजेपी को अब पंजाब के मतदाताओं ने ऑफिशियली अपना प्रमुख विपक्षी दल मान लिया है।
अगर पहली चॉइस उनकी आम आदमी पार्टी है तो उनकी दूसरी चॉइस निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी है। ये भारतीय जनता पार्टी खुद कह रही है। अब बात होती है कि गठबंधन दोनों के बीच में होगा या नहीं। देखिए, गठबंधन तो इस बार भी चुनाव लड़े, बसपा का और शिरोमणि अकाली दल का गठबंधन था जो विधानसभा चुनाव में भी था, लोकसभा चुनाव में भी था। और जो कैप्टन अमरिंदर ने अपनी पार्टी बनाई थी पीएलसी पंजाब लोक कांग्रेस, उसको उन्होंने बीजेपी में मर्ज कर लिया। तो इस तरीके से उनका भी एक गठबंधन था। गठबंधन के आंकड़े मैं आपको दिखाता हूं कि गठबंधन में कहां पहुंचती है। इस लोकसभा उपचुनाव में जालंधर की जो नौ विधानसभा सीटें हैं उसमें आप देख सकते हैं कि कहां आगे रही, कहां स्थिति क्या रही। ये 2022 के विधानसभा चुनाव के जो आंकड़े थे उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं। इससे आप स्पष्ट देखिए, यहां पर पीएलसी लड़ी थी आदमपुर में, अकाली दल को यहां पर ज्यादा वोट मिले थे। करतारपुर सीट बीजेपी लड़ी थी, यहां पर बसपा का प्रत्याशी अकाली दल के गठबंधन से आया था, वहां पर गठबंधन को वोट मिले थे। नकोदर में देख सकते हैं आप अकाली दल को मिले थे। जालंधर कैंट में बीजेपी ने बढ़िया टक्कर दी थी। जालंधर नॉर्थ में जहां इस बार भी उसे भाजपा को ज्यादा वोट मिले, पिछली बार भी देखिए विधानसभा चुनाव में सैंतीस हजार मिली थी और भाजपा ने सीट जीती थी। तो ये सारे समीकरण इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि यहां पर भारतीय जनता पार्टी और शिरोमणि अकाली दल जो नेचुरल अलाइज रहे हैं, अगर एक बार फिर से साथ आ जाएं तो कॉम्बिनेशन जोरदार बन सकता है। वैसे इस समय जो आंकड़े हैं, आंकड़े ये बताते हैं कि इस समय बीजेपी से ज्यादा शिरोमणि अकाली दल को जरूरत है बीजेपी के साथ। प्रकाश सिंह बादल अब इस दुनिया में नहीं रहे। शिरोमणि अकाली दल को फिर से अपने पैरों पर खड़े करना, फिर से एक पंजाब की मेन पार्टी बनाना सुखबीर सिंह बादल पर निर्भर करता है। लेकिन सुखबीर सिंह बादल देख रहे होंगे कि पिछले दो विधानसभा चुनाव में क्या बुरी हार हुई है। प्रकाश सिंह बादल जैसे नेताओं को हार का सामना करना पड़ा, स्थिति ये आ गई। तो अब बीजेपी यहां ये कह सकती है कि हमारा अपर हैंड है। पहले क्या होता था, सिक्सटी फोर्टी का समीकरण होता था, साठ प्रतिशत सीटें जो है अकाली, चालीस प्रतिशत पर, तीस प्रतिशत पर बीजेपी वाले लड़ा करते थे। लेकिन अब बीजेपी फिफ्टी फिफ्टी की बात कर रही है। बीजेपी को पहले दस लोकसभा सीटों में से तीन लोकसभा सीटें मिला करती थी, तेईस विधानसभा सीटें मिलती थी एक सौ सत्रह में से, लेकिन अब बीजेपी सात से आठ लोकसभा सीटें मांगेगी और उनका मानना है कि वो सात से आठ लोकसभा सीटों पर स्ट्रांग है। और 2022 के जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसके हिसाब से बीजेपी का यह मानना है कि 60 प्लस सीटों पर वो मजबूत हो चुकी है। तो अब विधानसभा चुनाव से हम अकाली दल से बड़ी पार्टी के रूप में उभर चुके हैं और अब हमारी स्थिति ज्यादा मजबूत है। अकाली दल तो पिछले दोनों विधानसभा चुनाव बुरी तरीके से हार रहे हैं। तो अब बड़ा बदलाव यही होने जा रहा है कि अगर यहां पर दोनों फिर से एक होते हैं तो अकालियों को थोड़ा सा नीचे दबना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी से, जो कभी नहीं हुआ।
जो परिस्थिति महाराष्ट्र में बनी है कि शिवसेना का एक बड़ा धड़ा टूट कर आया और बीजेपी के साथ मिल गया और भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी अब बन चुकी है महाराष्ट्र की, जो कभी नहीं रही। अब समीकरण बदलते हुए नजर आ रहे हैं पंजाब में। ये तो आने वाला समय बताएगा कि 2024 का जब लोकसभा चुनाव आएगा उस समय क्या कंडीशंस बनती हैं, क्या बीजेपी को यहाँ अकाली दल के साथ फिर से लड़ने का एक मौका मिलेगा या एक ऐसी संभावना बनेगी कि दोनों मिलकर इस चुनाव को जीत सकें, या फिर बीजेपी एक बार फिर यहाँ पर कोशिश ये करेगी कि अकेले लड़ा जाए। हालांकि अभी तक अकेले लड़ी नहीं है, लेकिन इस लोकसभा चुनाव से उसने इतना साहस तो जरूर जुटाया है कि वो कुछ सीटों पर अकेले अपने दम पर लड़ सके। लेकिन लड़ाई दूसरी है, और भी बहुत सारे गठबंधन बनेंगे और भी नेशनल लेवल पर अलायंस होने जा रहे हैं। उन सबको पछाड़ने के लिए भारतीय जनता पार्टी अगर फिर से एग्री हो जाती है कि वो शिरोमणि अकाली दल के साथ पंजाब में हाथ मिला दें, तो इसका लाभ उसे दिल्ली में भी मिलता है, हरियाणा में भी मिलता है, आसपास के कई इलाकों में मिल जाता है, सिखों में उसे वोट मिल जाते हैं ज़्यादा, तो ये इसके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। लेकिन इतना तो जरूर है कि इस उपचुनाव ने आम आदमी पार्टी की भले ही लोकसभा में एंट्री करा दी, लेकिन एक बार फिर प्रबल संभावनाएं बन गई हैं कि बीजेपी और शिरोमणि अकाली दल मिलकर चुनाव लड़ें और यहां पर सबसे बड़ी ताकत के रूप में उभरे, और ये फायदेमंद होगा दोनों के लिए ही, और इससे सबसे बड़ा झटका लगेगा आम आदमी पार्टी को, जो कांग्रेस का सारा वोट बैंक चट कर चुकी है और कांग्रेस को बिल्कुल शून्य पर पहुंचा चुकी है। इस सीट पर हार कांग्रेस की ये बताती है कि कांग्रेस इस समय कितनी कमजोर स्थिति में पहुंच चुकी है पंजाब। देखते हैं क्या संभावनाएं बनती हैं। पंजाब के चुनाव को लेकर हम पहले भी चर्चा करते रहे, आने वाले समय में भी करेंगे। पंजाब की राजनीति बड़ी दिलचस्प रहती है। इसी चैनल पर मैंने बहुत सारे वीडियो पंजाब की राजनीति को, कैप्टन अमरिंदर, इन सब को लेकर बनाए हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, वरना मेरे लाइव आने का आपको पता नहीं चलेगा। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
Audio Jungle.